नमस्कार प्रिय दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल gunjan astro में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम व्यक्ति की हथेली के माध्यम से उसकी आर्थिक स्थिति जानने का प्रयास करेंगे। हाथ पर मौजूद कुछ शुभ निशानों के माध्यम से हम जान सकते हैं कि व्यक्ति कितना अमीर होगा। लेकिन उससे पहले बता दें कि स्त्री अपने बाहिने हाथ को देखे और पुरुष अपने दाहिने हाथ को देखे। लेकिन यदि स्त्रियाँ अपने खुद कमाई करती है, खुद के दम पर पूरा घर संभालती है, शिक्षा प्राप्त करती है, तो वह भी अपने दाहिने हाथ को देख सकती है। तो पहला निशान ये है, जैसे कि आपकी हथेली में आपकी मध्यमा उंगली है, बीच वाली उंगली, और उसी के नीचे बनता है आपका शनि पर्वत। मध्यमा उंगली का संबंध शनि ग्रह से होता है और यदि शनि पर्वत पर त्रिभुज का निशान बन जाए तो यह शुभ संकेत माना जाता है। ऐसे लोग कहा जाता है कि बहुत ही भाग्यशाली और धनवान होते हैं। ऐसे लोग अपने जीवन में बहुत सफलता प्राप्त करते हैं, लेकिन इन लोगों को कड़ी मेहनत भी करनी पड़ती है। लेकिन कड़ी मेहनत करने के बाद इन लोगों को बहुत ही अच्छी सफलता मिलती है। ऐसे लोगों को अपने जीवन में मान सम्मान भी मिलता है। अब आइए जानते हैं हथेली पर बनने वाले शुभ दूसरे निशान के बारे में। जैसे कि ये आपका चंद्र पर्वत है, जो कि चंद्र ग्रह से संबंध रखता है, और चंद्र क्षेत्र से एक रेखा निकलकर कुछ इस प्रकार से आपके शनि पर्वत की ओर चली जाए तो ऐसे लोग अपने जीवन में काफ़ी पैसा एकत्र कर लेते हैं। इनका बैंक बैलेंस भी अच्छा रहता है, काफ़ी कमाई कर लेते हैं। अब कई लोगों के मन में यह प्रश्न उठता है कि हमारी हथेली में यह निशान है, परंतु हमारे पास तो ऐसा कुछ भी नहीं है, हमें तो इसके शुभ फल प्राप्त नहीं होते। तो इसका उत्तर है कि हर चीज़ का, हर चीज़ मिलने का एक निश्चित समय होता है। नियति के अनुसार ही आपको हर चीज़ प्राप्त होती है। और साथ ही किसी भी व्यक्ति को बैठे बिठाए कुछ भी नहीं मिल सकता, उसके लिए कर्म करना ही पड़ता है। आप जितने अच्छे कर्म करेंगे, जितनी मेहनत करेंगे, उतना ही रिजल्ट आपको मिलता जाएगा। अब आइए जान लेते हैं तीसरे निशान के बारे में। तो ये रहा आपका, मतलब ये रही आपकी फर्स्ट फिंगर, और इसको तर्जनी उंगली कहते हैं, और इसी के नीचे बनता है आपका गुरु पर्वत। गुरु पर्वत के नीचे आपको मस्तिष्क रेखा मिल जाएगी, और मस्तिष्क रेखा के नीचे ही चलने वाली आपको लाइफलाइन यानी कि आपकी जीवन रेखा मिल जाएगी। और इस जीवन रेखा से एक रेखा निकल कर यदि आपके गुरु पर्वत पर चली जाती है, गुरु पर्वत में जाकर मिल जाती है, तो ऐसे लोगों के पास सुख सुविधाओं की कमी नहीं रहती। ऐसे लोगों के पास ऐशो आराम की चीज़ों की भरमार रहती है। अब जानते हैं चौथे निशान के बारे में। अगर किसी की मस्तिष्क रेखा हथेली में शनि पर्वत पर जाकर मिल जाए तो ऐसे लोगों को 30 साल की उम्र पार कर लेने के बाद ही सफलता मिलती है। साथ ही नौकरी में ऐसे लोग अक्सर नए कीर्तिमान स्थापित करते रहते हैं। अब जानते हैं पांचवें निशान के बारे में। कुछ निशान जैसे कि बहुत ही शुभ माने जाते हैं। किसी व्यक्ति के हाथ में उसकी अनामिका उंगली और मध्यमा उंगली पर, यदि उंगली पर, उंगली की बात हो रही है, उंगली पर वर्ग का निशान बन जाता है तो यह भी शुभ माना जाएगा। ऐसे लोगों को अपने जीवन में अचानक से ही धन की प्राप्ति होती है और ये अपने जीवन में बहुत ही खास मुकाम बना लेते हैं। अब जान लेते हैं छठे निशान के बारे में।
अंगूठे के नीचे जीवन रेखा से घिरा हुआ आपका बन जाता है शुक्र पर्वत। शुक्र जो कि भौतिक सुख और लग्जरी लाइफ स्त्री का कारक माना जाता है। और यदि यह स्थान शुक्र पर्वत उच्च का हो, मतलब उठा हुआ हो, और साथ ही इस स्थान पर खड़ी खड़ी रेखाएं भी हों, ध्यान रहे आड़ी रेखाएं ना हो, खड़ी रेखाएं हो, सीधी रेखाएं, तो यह बहुत ही शुभ संकेत है। इस कंडीशन में व्यक्ति को ससुराल से भी धन लाभ मिलता है, धनी जीवन साथी से शादी होती है, व्यक्ति को अपने जीवन में सभी प्रकार के भौतिक सुख प्राप्त होते हैं, जैसे गाड़ी, बंगला, अच्छे कपड़े, खान पान। साथ ही ये लोग किस्मत के धनी होते हैं। अगर आप अनमैरिड हैं तो आपकी हथेली में ऐसे निशान है और आपको इसका अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है तो आपकी शादी के बाद होने वाले अच्छे किस्मत को दर्शाता है। स्पेशली शा, शादी के बाद ही इन लोगों की किस्मत चमकते हुए देखी गई। शुक्र पर्वत पर वर्ग के निशान होना धनी घर में विवाह करवाता है। और सातवां निशान ये है, यदि आपके गुरु पर्वत पर क्रॉस का निशान हो जाए तो ऐसे लोगों को भी अपने लाइफ पार्टनर से फुल सपोर्ट मिलता है और शादी के बाद इन लोगों की मैरिड लाइफ भी अच्छी रहती है और विवाह के पश्चात विपुल धन प्राप्त होने की इन लोगों की संभावना भी होती है। अब बात करते हैं अगले संकेत के बारे में। ये आपकी कलाई है और कलाई में ये जैसे मणिबंध कहा जाता है इस स्थान को, और मणिबंध की रेखाओं का संबंध हमारे पूर्व जन्म के कर्मों से होता है। आपको मणिबंध पर उपस्थित रेखाएं मिल जाएंगी, किसी की स्पष्ट भी होती है, किसी की टूटी फूटी भी होती है, किसी की छोटी मोटी भी होती है। और ऐसे ही यदि तीन साफ सुथरी रेखाएं मणिबंध पर उपस्थित हैं तो इन्हें अच्छी विद्या और धन दिलवाती है। इनसे यह भी ज्ञात होता है कि हमारे कर्म पिछले जन्म में उच्च रहे होंगे। अब जान लेते हैं आठवें संकेत के बारे में। मस्तिष्क रेखा पर त्रिकोण का होना। यह आपकी मस्तिष्क रेखा पर जैसे त्रिकोण बन जाता है जो कि पिता से पैतृक संपत्ति दिलवाता है और ननिहाल से भी जायदाद का लाभ दिलवा देता है। लेकिन ध्यान रहे कि इस त्रिकोण को कोई अन्य रेखा आकर ना काटती हो या फिर ये त्रिकोण खुला ना हो, अस्पष्ट ना हो। अब बात करते हैं सूर्य पर्वत के बारे में, नौवें संकेत के बारे में। ये आपका सूर्य पर्वत है, इस स्थान पर दो खड़ी रेखाएं हैं तो व्यक्ति को यश, पुत्र और विपुल संपत्ति दिलवाता है। अब बात करते हैं दसवें संकेत के बारे में। मणिबंध से आपकी भाग्य रेखा निकलती हुई स्पष्ट दिख जाती है। कई व्यक्ति की हथेली में नहीं भी होती, लेकिन अगर नहीं भी होती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि व्यक्ति के भाग्य साथ नहीं देता। इसके लिए किस्मत को जानने के लिए अन्य रेखाओं, अन्य ग्रहों को भी देखा जाता है। तो अगर भाग्य रेखा सूर्य पर्वत पर चली जाती है तो यह अचानक धन लाभ दिलवाती है। व्यक्ति लॉटरी सट्टे से पैसा भी कमा लेता है और स्त्री वर्ग के लिए यह रेखा उच्च घर में विवाह का सूचक होती है। भाग्य रेखा जिस भी स्थान की ओर जाएगी, जिस भी पर्वत की ओर जाएगी, उसी से संबंधित व्यक्ति को फल देती है। सूर्य पर्वत पर जाने का मतलब यह है कि धन, ऐश्वर्य, सुख संपत्ति प्रदान करवाती है व्यक्ति को अपने भाग्य से।
ग्यारहवां चिन्ह, व्यक्ति की हथेली में मछली का चिन्ह भी बहुत शुभ माना जाता है। इस चिन्ह के होने से अचानक धन की प्राप्ति होती है और यदि चंद्र पर्वत पर यह निशान है तो व्यक्ति विदेश से लाभ कमाता है। तो दोस्तों ये तो थी हथेली में कुछ शुभ चिन्हों से संबंधित विशेष जानकारी जो आपको धन लाभ करवाते हैं, आपकी आर्थिक स्थिति के बारे में जानकारी देते हैं। इसी के साथ फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री जगन्नाथ।